हेलो एवरीवन, कैसे हैं सारे के सारे? ऑल गुड, सब बढ़िया चल रहा है? टेंशन लेने की बात बिल्कुल नहीं है। जितनी एक्टिविटी के साथ, जितने जोश के साथ अपने मन को बोलो कि यार ये टॉपिक है, ये मुझे करना है, ये मुझसे हो जाएगा, तो वो चीज़ आराम से हो जाएगी। कोई भी चीज़ अचीव करने से पहले जो एक्चुअल you know जो अचीवर्स होते हैं वो मन में सारी चीज़ पूरी दोहरा के उसको कैसे अचीव करना है पूरी चीज़ इमेजिन करके देखते हैं, फिर उसको एग्जीक्यूट करते हैं और वो चीज़ हासिल कर लेते हैं। तो तुम्हें भी यही चीज़ करना है। So with this note, your Agrim sir welcomes you to complete chapter of microbes in human welfare. दो से तीन क्वेश्चन बड़े आराम से आ जाते हैं यहाँ से, तो दस बारह मार्क्स मिल सकते हैं। दस बारह मार्क्स मतलब तुम्हारी रैंक हजारों में ऊपर नीचे हो सकती है। तो बहुत ध्यान देना है इस चैप्टर के ऊपर। इस चैप्टर की अगर हम बात करते हैं microbes in human welfare की, तो इस चैप्टर को एनसीईआरटी ने बहुत पार्ट्स में डिवाइड किया है। एनसीईआरटी ने कहा कि आपके microbes घर गृहस्थी के काम में काम आते हैं, हाउस होल्ड में काम आते हैं। ये microbes इंडस्ट्रीज में काम आते हैं। इंडस्ट्रीज की जब एनसीईआरटी ने बात करी तो एनसीईआरटी ने बताया कि इंडस्ट्री में हम्म अल्कोहल बनाने के काम आता है, इंडस्ट्रीज में ये एंटीबायोटिक्स बनाने के काम आते हैं, इंडस्ट्रीज के ही अंदर ये ऑर्गेनिक एसिड्स बनाने के काम आते हैं, इंडस्ट्री के ही अंदर बायो एक्टिव मॉलिक्यूल्स आते हैं और इंडस्ट्री के ही अंदर एंजाइम्स भी आते हैं। इतनी सारी चीजें हैं जो इंडस्ट्रियल लेवल पे हम कराते हैं with the help of microbes. इसके अलावा फिर एनसीईआरटी ने कहा कि ये जो microbes है इसको गंदे पानी को साफ करने के लिए यूज किया जाता है। तो सीवेज ट्रीटमेंट का टॉपिक दिया एनसीईआरटी ने। सीवेज ट्रीटमेंट के बाद एनसीईआरटी ने बताया कि आप बायोगैस प्रोडक्शन करा सकते हैं इससे। उसके अलावा एनसीईआरटी ने बताया कि आप बायो कंट्रोल एजेंट के फॉर्म में इनको यूज कर सकते हैं। और लास्ट चीज एनसीईआरटी ने बताई कि आप इनको बायो फर्टिलाइजर के तौर पे यूज कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीजें हैं microbes in household, microbes in industry, microbes in sewage treatment, microbes in biogas, microbes in biocontrol, microbes as bio fertilizer. इन सबको एक एक करके देखना स्टार्ट करते हैं। जब एनसीईआरटी ने बात करी हाउस होल्ड की, तो हाउस होल्ड के अंदर हम दही खाते हैं, कर्ड खाते हैं, तो कर्ड के अंदर एनसीईआरटी ने कहा लैक्टोबैसिलस काम करते हैं। अब ये जो लैक्टोबैसिलस हैं कर्ड में विटामिन बी ट्वेल्व कंटेंट बढ़ा देते हैं, साथ ही साथ यही लैक्टोबैसिलस हमारे अंदर जाके, इसको कोई भी डिजीज कॉजिंग माइक्रोब अगर दिखेगा हमारे अंदर तो ये उसको मार डालेगा हमारे लिए, तो हमारी इम्यूनिटी बढ़ा सकता है। इसके अलावा अगर हम हाउस होल्ड की बात करें तो बहुत सारे लोग होंगे जिसको डोसा और इडली खाना पसंद है। अब डोसा और इडली में क्या होता है, फर्मेंटेशन होती है। कभी घर में मम्मी पापा कोई भी जिसको कुकिंग का शौक है उनसे पूछना डोसा इडली कैसे बनता है, तो आपके पास दाल और चावल का घोल बनाते हैं, उस घोल को छोड़ देते हैं फर्मेंट होने के लिए, फिर उसमें से डोसा या इडली बनाया जाता है। तो यहां पे एनसीईआरटी ने कहा कि बैक्टीरिया का रोल आता है डोसा और इडली बनाने के लिए। इसके अलावा ब्रेड बनाने के लिए, जहां पे भी ब्रेड मेकिंग होती है, बेकरी वाली चीज होती है, तो वहां पर हमारा फंगस का रोल आता है, सैकरोमाइसिस सेरेविसियाई, इसका रोल देखने को मिलता है, बेकिंग में काम आता है, तो इसे कहते हैं बेकर्स ईस्ट। ईस्ट बोल दिया तो पता चल जाना चाहिए कि ये फंजाई है। लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, डोसा और इडली ल्यूकोनोस्टॉक नाम के बैक्टीरिया से फर्मेंट होता है, लेकिन वो ल्यूकोनोस्टॉक एनसीईआरटी में नहीं है तो neet में भी नहीं आएगा, लेकिन ये लिखा है कि हाँ बैक्टीरिया इसके लिए काम करता है। एक रोटी होती है, कई बार आपने सुना होगा खमीरी रोटी, या फिर भटूरे खाते हैं, घर का भटूरा पतला पतला, बाजार का भटूरा मोटा मोटा, तो ऐसे कैसे हुआ? ये इसलिए पॉसिबल हो पाता है क्योंकि बाजार वाले अपने भटूरे का आटा रात को लगा के रखते हैं और रात को ईस्ट उसमें एक्टिविटी करके सी ओ टू रिलीज करता रहता है। सी ओ टू रिलीज की वजह से जो ब्रेड का डो होता है, वो जो आटा लगा होता है वो फ्लफी हो जाता है, इसलिए ब्रेड इतनी फ्लफी होती है। ठीक है, तो ये फर्मेंटेशन करा के सी ओ टू रिलीज करा के गैस रिलीज करके डो को स्वेल करा देता है। That is used in the concept of baking. Eno का पाउडर डाल के केक बनाते हैं, क्यों? इनो से सी ओ टू रिलीज होती है तो वो केक फ्लफी हो जाता है। इसके अलावा जापान, कोरिया, सिंगापुर, चाइना, इनको हम बोलते हैं ईस्ट एशिया, इन सब जगह पे सोयाबीन, बैम्बू और फिशेस, इन सब को फर्मेंट करके यूज किया जाता है। कितने हो तुम सारे, तुम में से कितने लोग होते हैं जिनको चाइनीज खाना खाना पसंद है, नूडल्स खाना पसंद है, और उसमें एक ब्राउन कलर की सॉस डलती है, सोया सॉस। तो वो जो सोया सॉस है एक्चुअली में it is soy sauce, थोड़ा फैंसी अगर बोलो ना सोया सॉस, तो वो जो सोया सॉस है वो सोयाबीन के फर्मेंटेशन से बनती है। हमारे घर में नॉर्मल अचार मिलते हैं, वहां जाओगे तो fermented bamboo shoots, fermented fishes को यूज किया जाता है। ठीक, तो दही जमाने के लिए, डोसा इडली बनाने के लिए, ब्रेड बनाने के लिए, सोयाबीन, बैम्बू और फिशेस को फर्मेंट करके रखने के लिए हाउस होल्ड में इनको यूज किया जाता है। इसके अलावा साउथ इंडिया में एक अल्कोहलिक बेवरेज मिलती है टॉडी नाम की, मिलती झारखंड में भी है, बिहार में भी है, लेकिन साउथ इंडिया में तो कुछ ज्यादा ही मिलती है। ताड़ी के पेड़, पाम की एक पेड़ होते हैं, पाम के सैप को ईस्ट से ही फर्मेंट कराते हैं तो तौड़ी नाम की ड्रिंक आ जाती है। तो ये सारी की सारी चीजें हमारी जो हाउस होल्ड पर्पसेस में microbes को एज हाउस होल्ड यूसेज में इन सब के रोल के लिए यूज किया जाता है। इंडिया में कम कॉन्सेप्ट है चीज का, लेकिन बाहर तो बहुत कॉन्सेप्ट है। तीन सौ से ज्यादा variety of cheese all over the world exist करती है। यहां पे चीज की जो वैरायटी एन सी ई आर टी ने बताई है वो है स्विस चीज। स्विस चीज के बारे में एन सी ई आर टी ने बताया कि प्रोपियोनी बैक्टीरियम प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मनाए, जो Swiss cheese Tom and Jerry में जो चीज देखते थे बड़े बड़े होल्स वाली, अगेन सी ओ टू रिलीज की वजह से ही वो होल्स क्रिएट हो रहे हैं। तो स्विस चीज वो वाली चीज है जो प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मनाए से आती है। इसके अलावा रॉकफोर्ट चीज और कैमेम्बर्ट चीज है, ये दोनों पेनिसिलियम फंगस की स्पीशीज से आती हैं। पेनिसिलियम कैमेम्बर्टाई से कैमेम्बर्ट चीज, पेनिसिलियम रॉकफोर्टाई से रॉकफोर्ट चीज। तो ये है सारा का सारा microbes in हाउस होल्ड। अब इंडस्ट्री में इतनी सारी चीजें दिख रही हैं, तो सबसे पहले अगर हम देखें इंडस्ट्री के अंदर तो we can have alcohol.
अब कुछ अल्कोहल होती है जो बिना डिस्टिलेशन प्रोसेस के यूज हो जाती है। डिस्टिलेशन एक प्योरिफिकेशन प्रोसेस है, उससे अल्कोहल कंसंट्रेट होता जाता है। तो कई ड्रिंक्स है जो बिना डिस्टिलेशन के होती हैं और कई अल्कोहलिक बेवरेजेस हैं जिन्हें प्रॉपर डिस्टिलेशन के बाद अच्छे से अल्कोहल प्योरीफाई करके यूज किया जाता है। तो हमारा वाइन और हमारी बियर, ये दोनों बनती हैं विदाउट डिस्टिलेशन, और रम, जिन, विस्की, वोडका, ये सब आते हैं आफ्टर डिस्टिलेशन। तो जो आफ्टर डिस्टिलेशन आते हैं इनके अंदर अल्कोहल परसेंटेज ज़्यादा होती है, और जो बिना डिस्टिलेशन के बनते हैं कंपैरिजन करेंगे तो they have less alcohol percentage. N C E R T ने कहा है कि फर्मेंटर नाम की मशीन होती है जिसमें ये बनते हैं, और दारू बनाने के लिए सबसे कॉमन जो मेंबर यूज होता है that is again your Saccharomyces. दारू बनाने की प्रोसेस को ब्रूइंग कहते हैं, तो इसलिए इसे ब्रूअर्स ईस्ट भी कहा जाता है, वही सैक्रोमाइसिस सेरेविसियाई। तो ब्रूअर्स ईस्ट, बेकर्स ईस्ट दोनों इसी का नाम है। इलेवेंथ में रेस्पिरेशन में हम पढ़ते हैं कि अल्कोहलिक फर्मेंटेशन कराता है, इथेनॉल भी बनाता है, सी ओ टू भी बनाता है। तो जो सी ओ टू वाली चीज है वो वाला पर्पस बेकिंग में काम आया, जो अल्कोहल वाली चीज है वो अल्कोहल बनाने में और टॉडी बनाने में काम आया। ठीक है, तो ये हो गया हमारा अल्कोहल का कॉन्सेप्ट। फिर आती है एंटीबायोटिक्स की कॉन्सेप्ट। एंटीबायोटिक्स की अगर हम बात करें तो जो पहली एंटीबायोटिक डिस्कवर हुई थी उसका नाम था पेनिसिलिन। डिस्कवरर का नाम था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। अब एन सी ई आर टी ने लिखा है कि ये काम किस पे कर रहे थे? काम कर रहे थे स्टेफाइलोकोकाई बैक्टीरिया पर। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इस बैक्टीरिया पर काम कर रहे थे।
और इन्होंने देखा कि एक पेट्री डिश, एक बर्तन ऐसा है जिसमें एक फंगस उग रही है। उस फंगस को उन्होंने देखा तो वो फंगस थी पेनिसिलियम नोटेटम। पेनिसिलियम की और भी स्पीशीज होती हैं जिससे ये एंटीबायोटिक आता है, लेकिन Alexander Fleming was working on Staphylococcus. उन्होंने ये देखा कि यहां पर एक फंगल इंफेक्शन है पेनिसिलियम नोटेटम का, और इसकी वजह से बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पा रहा। तो देखा कि इससे जो केमिकल निकलता है उसका नाम पेनिसिलिन है, और उन्होंने फर्स्ट एंटीबायोटिक डिस्कवर किया। लेकिन इसी पेनिसिलिन का, ये जो पेनिसिलिन है इसका full potential was discovered by Florey and Chain. Chain, Florey और फ्लेमिंग, इन तीनों को नोबेल प्राइज दिया गया था अपनी डिस्कवरी के लिए। वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पे ये डिस्कवरी हुई थी। तो अमेरिकन सोल्जर्स के ट्रीटमेंट के लिए पेनिसिलिन बहुत काम किया। बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन थे जिससे पेनिसिलिन ने उनको बचा लिया। फिर एन सी ई आर टी ने तुमसे पूछा है कि क्या कोई और एंटीबायोटिक तुम्हें पता है, तो तुमने नाम सुने होंगे एरिथ्रोमाइसिन, तुमने नाम सुना होगा स्ट्रेप्टोमाइसिन, तुमने नाम सुना होगा क्लोरेमफेनिकॉल, तुमने नाम सुना होगा टेट्रासाइक्लिन। तो ये सारे के सारे जो हैं ये भी एंटीबायोटिक्स हैं, और ये आते हैं एक बैक्टीरिया से जिसका नाम है स्ट्रेप्टोमाइसिस। इस बैक्टीरिया से ये सारे एंटीबायोटिक्स आते हैं, और पेनिसिलियम एक फंजाई है जिससे पेनिसिलिन डिस्कवर हुआ था। ये पहला एंटीबायोटिक था, बाद में और एंटीबायोटिक्स नेचुरल सोर्सेज से डिस्कवर होते आए। तो ये हो गया हमारा एंटीबायोटिक्स वाला पॉइंट। फिर एन सी ई आर टी ने इंडस्ट्रीज में बोला ऑर्गेनिक एसिड्स आते हैं, organic acids, naturally produced acids. तो आपके पास एसिटिक एसिड आ सकता है, आपके पास ब्यूटायरिक एसिड आ सकता है, आपके पास लैक्टिक एसिड आ सकता है। हमारे पास इन सब के अलावा इथेनॉल का प्रोडक्शन हम लिख चुके हैं। एसिटिक एसिड की अगर हम बात करें तो जो हमारा सारा का सारा एसिटिक एसिड है ये आता है एसिटोबैक्टर एसिटाई से। ब्यूटायरिक एसिड आता है क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटायरिकम से। कई जगह ब्यूटायरिकम की जगह ब्यूटाइलिकम लिखा होता है। लैक्टिक एसिड आता है हमारा लैक्टोबैसिलस से। इसके अलावा हमारे पास सिट्रिक एसिड आता है एस्परजिलस नाइजर से। सिट्रिक एसिड कमर्शियली आपके विनेगर के लिए यूज किया जाता है। तो ऑर्गेनिक एसिड्स की लिस्ट में acetic acid, butyric acid, lactic acid, citric acid. अब again over a period of time तुम्हें ये खुद से मेमोराइज करना पड़ जाएगा। ये बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया है और ये फंजाई है। तो आपके पास जो ऑर्गेनिक एसिड्स वाला कॉन्सेप्ट है उसके अंदर ये सब आते हैं। फिर आए हमारे bio active molecules. Bio active molecules, जब हम बात करते हैं बायो एक्टिव मॉलिक्यूल की तो डिफरेंस, एक कॉमन डिफरेंस सुन लो। जब आप बात करते हो एंटीबायोटिक की तो एंटीबायोटिक एक ऐसा केमिकल कंपाउंड है जिससे बैक्टीरिया को मारा जा सकता है, तो वो है आपका एंटीबायोटिक। जब आप बात करते हैं बायोएक्टिव मॉलिक्यूल की तो ये नॉन ह्यूमन सोर्स से आया हुआ केमिकल है, नॉन ह्यूमन सोर्स से आया हुआ केमिकल है जो ह्यूमंस के लिए फायदेमंद है, तो उनको कहते हैं bioactive molecule. For example cyclosporin A. Cyclosporin A की अगर हम बात करते हैं तो इम्यूनो सप्रेसेंट लिखा है एनसीईआरटी ने, इम्यून रिस्पॉन्स को सप्रेस कर देता है। अब ऐसी भला कौन सी कंडीशन आ गई जब इम्यून रिस्पॉन्स कम करने की जरूरत पड़ जाती है? तो आपको पता है कई ऑर्गेनिजम्स, कई ह्यूमंस होते हैं जिसमें ऑर्गन ट्रांसप्लांट होता है, लिवर का ट्रांसप्लांट हुआ या किडनी का ट्रांसप्लांट हुआ, किसी और की किडनी या किसी और का लिवर उनमें आता है। अब बॉडी सेंस कर सकती है कि ये मेरे सेल्स नहीं है, तो यूजुअली किसी क्लोज रिलेटिव का जिससे सारी टिश्यू मैचिंग होती है उनके टिश्यूज लिए जाते हैं, बट स्टिल कहीं ना कहीं गुंजाइश होती है कि बॉडी पता लगा लेगी कि ये खुद के सेल्स नहीं है। तो वो जो आपको बाहर से ऑर्गन लगा है, बॉडी उसके लिए इम्यून रिस्पॉन्स स्टार्ट करके उसको डिस्ट्रॉय कर देगी, तो आपकी जान तो जा ही सकती है, साथ में ऑपरेशनल कॉस्ट जो लगता है वो भी आपका डैमेज हो सकता है, दोनों ही चीजें हैं। तो इसलिए फिर वो लाइफ लॉन्ग साइक्लोस्पोरिन ए की टैबलेट खाते हैं जिससे कि इम्यून रिस्पॉन्स दबा रहे। जब हम बात करते हैं इसकी सोर्स की, तो साइक्लोस्पोरिन ए का जो सोर्स है हमारा हमारा फंगल सोर्स जो है उससे ये हमारा बायोएक्टिव मॉलिक्यूल निकल के आएगा, which is your cyclosporin A. नाम अभी लिख के बताता हूं, एकदम से मेरे दिमाग से स्लिप हुआ पड़ा है। दूसरा बायोएक्टिव मॉलिक्यूल एनसीईआरटी ने बताया है स्टैटिन। आ गया भाई याद, हो जाता है कई बार ऐसा मेरे से भी। Trichoderma polysporum, Trichoderma polysporum fungus उसका सोर्स है। स्टैटिन ब्लड में कोलेस्टेरॉल के लेवल को कम करता है, ब्लड कोलेस्टेरॉल लोअरिंग एजेंट है आपके स्टैटिन्स। जो एंजाइम कोलेस्टेरॉल सिंथेसाइज करता है ये कॉम्पिटिटिवली वहां जाके बैठता है और उस एंजाइम को काम करने से रोक देता है। इसका सोर्स है हमारा मोनास्कस परप्यूरियस, ये भी एक टाइप का ईस्ट है। ट्राइकोडर्मा ईस्ट नहीं है लेकिन नॉर्मल फंजाई है। ईस्ट बोलने का मतलब इलेवेंथ में हम पढ़ते हैं unicellular fungus, Saccharomyces cerevisiae single celled होता है, मोनास्कस परप्यूरियस सिंगल सेल्ड होते हैं। तो बायोएक्टिव मॉलिक्यूल में we have cyclosporin A, we have statin. और एनसीईआरटी अगर हम देखते हैं तो एनसीईआरटी ने बायोएक्टिव मॉलिक्यूल में स्ट्रेप्टोकाइनेज भी दिया है। अब आपको पता है जब ये एज वाले वर्ड आते हैं तो पता चल जाता है कि हम किसी एंजाइम की बात कर रहे हैं। तो एंजाइम को तो हम अलग से लिखेंगे ही अभी, ठीक है। तो बायोएक्टिव मॉलिक्यूल हो गए। नेक्स्ट हम जाते हैं एंजाइम के लिस्ट पे। बायोएक्टिव मॉलिक्यूल मैंने कहा था बस एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो ह्यूमंस बनाते नहीं है बट ह्यूमंस के लिए फायदेमंद है। तो यहां पे हम लिख रहे हैं स्ट्रेप्टोकाइनेज। स्ट्रेप्टोकाइनेज की अगर हम बात देखें एनसीईआरटी की तो it comes from Streptococcus. सीधे सीधे ध्यान रखो, के से काइनेज, क से कोकस, स्ट्रेप्टोमाइसिस नहीं है यहां पे। स्ट्रेप्टोकाइनेज, स्ट्रेप्टोकोकस, के की साउंड आ रही है। ये जो स्ट्रेप्टोकाइनेज हैं ये हमारे क्लॉट बस्टर्स हैं। कहीं पे भी ब्लड क्लॉट बन जाता है तो ये ब्लड क्लॉट को तोड़ने के काम आते हैं। इसके अलावा pectinase and protease, fruit juices को साफ करने के लिए पेक्टिनेज और प्रोटीएज एंजाइम्स हैं जो बहुत कॉमनली यूज किए जाते हैं। इसके अलावा लाइपेजेस, लिपिड डाइजेस्टिंग, तो इनका बहुत सारा यूज डिटर्जेंट्स में किया जाता है, कपड़े धोने में। तो ये सारा का सारा दिया एनसीईआरटी ने एंजाइम्स का कॉन्सेप्ट। फिर आता है हमारा सीवेज ट्रीटमेंट। जो भी म्यूनिसिपैलिटी का गंदा पानी होता है उसे कहा जाता है सीवेज। तो जहां पे सीवेज का ट्रीटमेंट होता है उन जगहों को कहा जाता है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट या एस टी पी। अब यहां पे एनसीईआरटी ने बहुत अच्छे से बहुत चीजें बताई हैं। उन्होंने बताया कि पहले सारा का सारा जो वेस्ट है उसका सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन होता है। सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन में छन्नियां लगी होती हैं बड़ी बड़ी, इन छन्नियों से सारा का सारा जो कूड़ा है वो फिल्टर होके आता है।
जैसे छन्नियां होती है ना, छन्नियों का साइज छोटा होता जा रहा है, तो ऐसे ही यहां पे छन्नियों का साइज छोटा होता जा रहा है। बड़े बड़े जो गटर्स होते हैं उन गटर्स के अंदर लोहे की ऐसे जालियां लगी होती हैं, साइज छोटा होता जाता है। तो बड़ा कूड़ा, उससे छोटा कूड़ा, उससे छोटा कूड़ा, धीरे धीरे सब छनता जा रहा है। और सब कुछ छनने के बाद ये सारी चीजें एक बहुत बड़े से टैंक में आ जाती हैं। तो यहां से यहां पर एन सी ई आर टी ने कहा आपका चल रहा है सीक्वेंशियल फिल्ट्रेशन। चीजें फिल्टर हो रही है इन अ सीक्वेंस, बड़े से छोटे में सीधे साफ होती जा रही हैं। फिर सारा का सारा गंदा पानी यहां आके डिपॉजिट हो जाता है, सारा सीवेज यहां आके गिर गया। अब इसमें क्या हो रहा है, इस टैंक का नाम एन सी ई आर टी ने दिया है प्राइमरी सेटलिंग टैंक। इस पानी में जितने कंकड़ पत्थर हैं वो सारे कंकड़ पत्थर नीचे जमा हो जाते हैं, तो इसको बोला प्राइमरी स्लज। स्लज मतलब कूड़ा करकट। तो सारे कंकड़ पत्थर इसमें आ गए और अब जो सारा फ्लोटिंग पार्ट है इसको बोल दिया प्राइमरी इफ्लुएंट। तो यहां से लेके अभी तक जो मैंने प्रोसेस पढ़ाई है इसे कहा जाता है primary treatment. This is the primary treatment. Sequential filtration हो गया और यहां पर हुआ हमारा सेडिमेंटेशन। सेडिमेंट मतलब कोई चीज नीचे बैठ जाना। तो जो पार्ट सेडिमेंट हो गया वो प्राइमरी स्लज, जो फ्लोटिंग पार्ट है उसे बोला प्राइमरी इफ्लुएंट। इस सारे इफ्लुएंट को आगे पास किया जाता है। अब जो ये दूसरे वाले टैंक लगे हैं, इन टैंक्स के अंदर इस तरीके से कुछ चीज बनी होती है। ये वाला जो टैंक है ये है बहुत बड़ा सा एरेशन टैंक। इसमें ये लगा होता है एयर पंप जो फ्रेश एयर को इस टैंक के नीचे वाले साइड में भेजता है, और यहां लगे होते हैं मोटर से ऑपरेटेड बड़े बड़े पैडल्स।
जैसे तुम लस्सी बनाते हो तो मथनी डाल के मथते हो उसको, वैसे ही बड़े बड़े मैकेनिकल एजिटेटर, बड़े बड़े मिक्सर लगे हुए हैं इसके अंदर। और इसी के साथ में ये वाला है हमारा सेकेंडरी सेटलिंग टैंक। तो जितना प्राइमरी इफ्लुएंट है उसको यहां भेज दिया, सारे के सारे प्राइमरी इफ्लुएंट को भेज दिया यहां पर। ये जो बड़े बड़े पैडल लगे हैं ये उस पानी को मिक्स करते रहते हैं। एयर पंप से फ्रेश एयर नीचे की तरफ आती रहती है। अब इससे होता क्या है, इससे इस पानी में मिलने वाले जो भी बैक्टीरिया और फंगस हैं उनका नंबर इंक्रीज हो जाता है। उनको कहा जाता है flocs. Flocs are aerobic heterotrophic bacteria plus fungi, जो इस पानी में पहले से थे। आपने ऑक्सीजन दे दे के इनको ग्रोथ की अपॉर्चुनिटी दी है। इस पानी में बहुत सारा ऑर्गेनिक मैटर है, गंद है, जिसको ये डाइजेस्ट कर सकते हैं, बट इनके नंबर बहुत कम थे। आपने फ्रेश ऑक्सीजन दे दे के इनको बोला खाओ, जितना खाना खाना है इस पानी में खाओ, तो सारा ऑर्गेनिक मैटर डाइजेस्ट होने लग जाता है। जैसे जैसे ऑर्गेनिक मैटर डाइजेस्ट होगा बी ओ डी कम हो जाएगी। बी ओ डी थी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, वो गिरने लग जाती है। ऑक्सीजन की डिमांड कम होने का मतलब क्या है, ऑर्गेनिक मैटर कम हो रहा है, खाना कम होता जा रहा है। तो जितना ज्यादा बी ओ डी उतना ज्यादा पॉल्यूशन, बी ओ डी का लेवल कम, पॉल्यूशन का लेवल कम, ठीक है। तो ये बैक्टीरिया और फंगस का ग्रुप फ्लॉक कहलाता है। ऑक्सीजन मिलती जा रही है, अपना मेटाबॉलिज्म फास्ट करके जितना ऑर्गेनिक मैटर है खाता जाएगा खाता जाएगा खाता जाएगा खाता जाएगा। एक टाइम बाद ऑर्गेनिक मैटर कम हो जाएगा। उसके बाद इस सारे प्राइमरी इफ्लुएंट को फिर भेजा जाएगा यहां पर सेकेंडरी सेटलिंग टैंक में, फिर से सेडिमेंटेशन का इवेंट चलेगा। अब जो चीज सेडिमेंट हो गई है, जो चीजें नीचे बैठ गई हैं, इसे बोला गया एक्टिवेटेड स्लज। सारे फ्लॉक्स इसमें आ चुके हैं और अब जो ऊपर का फ्लोटिंग पार्ट है इसे कहते हैं सेकेंडरी इफ्लुएंट। सारा का सारा एक्टिवेटेड स्लज जो है इसको भेज देंगे एनएरोबिक स्लज डाइजेस्टर में। स्लज डाइजेस्टर एनारोबिक कंडीशन में आपको बायोगैस बना के दे देते हैं। और ये सेकेंडरी इफ्लुएंट है, इसको अब आप सेफली आसपास जो भी वाटर बॉडी है उसमें निकाल सकते हैं, या फिर अगर चाहें तो सेकेंडरी इफ्लुएंट का टर्शरी ट्रीटमेंट करा के उसको एकदम प्योर वाटर में चेंज कर सकते हैं। जो हमारा ये दोनों पार्ट है, एरेशन टैंक और सेकेंडरी सेटलिंग टैंक, यहां से यहां तक का सारा पोर्शन, ये कहलाता है सेकेंडरी ट्रीटमेंट या बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट। इसमें ऑर्गेनिजम्स, बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म का यूज हुआ है, तो सेकेंडरी ट्रीटमेंट को कहते हैं बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट। तो यह है सारा एनसीईआरटी का sewage treatment plant. Sequential filtration, primary sedimentation, aeration से फ्लॉक्स को ग्रो कराया, उसने ऑर्गेनिक मैटर डाइजेस्ट करके सारा पोल्यूशन लेवल कम कर दिया, भेज दिया दूसरे टैंक में, फ्लॉक्स सारे सेटल डाउन हो गए, उनको इकट्ठा करके बायोगैस के लिए भेज देते हैं, और कुछ फ्लॉक्स यहां भेज दिए जाते हैं। कुछ फ्लॉक्स को जैसे दही जमाने के लिए मम्मी बोलती है ना, जामन का दही ले आओ, थोड़ा सा दही लाओ, बाकी दूध डाल दो, दही जम जाएगा। बिल्कुल वैसे ही थोड़ा सा जो एक्टिवेटेड स्लज है वो as inoculum starter aeration tank में डालते हैं कि फ्लॉक्स की डेवलपमेंट फास्ट की जा सके। गवर्नमेंट ने नदियों को बचाने के लिए Ganga action plan, Yamuna action plan, ये सब निकाल के रखे हुए हैं। तो यह है सारा सीवेज ट्रीटमेंट। फिर आता है हमारे पास बायोगैस। बायोगैस की बात करते हैं तो पहली बात एनसीईआरटी ने खुद कहा है, it is a mixture of gases. C H four भी है, सी ओ टू भी है, एच टू भी है, एन टू भी है, एच टू एस भी है, एटसेट्रा, सब कुछ है। बट जो मेजर गैस है इसमें वो है हमारी methane gas. This is the major gas in biogas. India में ये concept Indian Agricultural Research Institute, Khadi and Village Industries Commission, तो आई ए आर आई और के वी आई सी ने इंडिया में बायोगैस को प्रमोट करना स्टार्ट किया। बायोगैस के लिए बहुत जरूरी है गोबर का यूज, इसलिए बायोगैस को बहुत कॉमनली गोबर गैस भी कह देते हैं। गोबर इसीलिए क्योंकि इसमें नेचुरली मीथेनोबैक्टीरियम मिलते हैं।
Methanobacterium is a type of methanogen. Methanogen is a type of archaebacteria. Archaebacteria are prokaryotes. तो गोबर में नेचुरली होते हैं, तो गोबर डाल के चीजों को सारा किया जाता है। बायोगैस में एन सी ई आर टी ने बताया है कि ten to fifteen feet deep, जमीन से दस से पंद्रह फीट गहरा, क्वेश्चन में ध्यान देना, टेन टू फिफ्टीन फीट का कंक्रीट टैंक होता है। इस टैंक के अंदर एक इनलेट होता है, यहां से सारा बायोडिग्रेडेबल वेस्ट डाला जाता है अलोंग विद the गोबर एंड पानी, वो सारा अंदर जाता जाएगा। नीचे के लेवल पे इनलेट है इसका और ये ऊपर का लेवल आउटलेट है, और ऊपर एक फ्लोटिंग कवर होता है। फ्लोटिंग कवर बिल्कुल ऐसे समझो जैसे कुकर के ऊपर सीटी होती है, प्रेशर आता है सीटी उठती है, और प्रेशर आता है गैस प्रेशराइज्ड होके बाहर निकलती है। ऐसे ही दस से पंद्रह फीट कंक्रीट टैंक के अंदर आप सारा का सारा वेस्ट डालते हो, यहां से वेस्ट आता जाता है, पुराना वेस्ट ऊपर उठता जाता है, और गोबर डाला है तो मिथानोबैक्टीरियम है, वो मिथानोबैक्टीरियम अंदर मिथानोजेनेसिस, मीथेन जनरेट कराता है। फ्लोटिंग कवर ऊपर उठता जाता है, फिर गैस प्रेशराइज होके पाइपलाइन से जाने लगती है, यहां से सारा वेस्ट निकलता है, उससे फील्ड में, एग्रीकल्चरल फील्ड में एज मैन्योर आप वापस यूज कर सकते हैं। तो ये है सारा का सारा हमारा concept of biogas. Bio control, जब हम बात करते हैं बायो कंट्रोल एजेंट की, when we talk about bio control, तो bio control is part of organic farming. Organic farming का मतलब होता है कि आप सिर्फ और सिर्फ नेचुरल चीजों को यूज करेंगे, कोई भी आर्टिफिशियल केमिकल यूज नहीं किया जाएगा, तो वो कहलाता है ऑर्गेनिक फार्मिंग। बायो कंट्रोल का मतलब है आप बायो पेस्टिसाइड्स यूज करेंगे, chemical pesticide, chemical insecticide use नहीं किया जाता, बायो पेस्टिसाइड यूज होगा, बायो हर्बिसाइड यूज होगा, आप नेचुरल चीजों को यूज करके ही चीजों को कंट्रोल करेंगे तो कहलाता है बायो कंट्रोल। इसी बायो कंट्रोल में एक और चीज का ध्यान रखा जाता है, that is integrated pest management. Integrated pest management ये समझाता है कि हार्मफुल कीड़े को जड़ से मारने की कोशिश ही मत करो। केमिकल डाल के पहले हार्मफुल जो केमिकल इंसेक्ट होते थे उनको जड़ से मार दिया जाता था, लेकिन कई बेनिफिशियल इंसेक्ट्स भी उस केमिकल से मर जाते थे और नुकसान होता था। तो साइंटिस्ट ने कहा इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, आप ऑर्गेनिक फार्मिंग को इंटीग्रेट करके, ऑर्गेनिक फार्मिंग को यूज करके पेस्ट को मैनेज करो। तो आप बायो कंट्रोल को यूज करेंगे, हार्मफुल इंसेक्ट को बैलेंस में या उतना रखेंगे कि वो आपके पौधों को हार्म ना कर पाए, ज्यादा नुकसान ना पहुंचाए, केमिकल्स यूज नहीं करने हैं। तो इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट में एन सी ई आर टी ने लिखा है it focuses to keep the harmful pest under check by natural bio control methods. Complete eradication का मतलब ही नहीं रखते ये, केमिकल यूज करना ही नहीं है, नेचुरल तरीके से हार्मफुल वाले को कंट्रोल में रख दो वहां पे, तो कोई दिक्कत नहीं है। बायो कंट्रोल की जब हम बात करते हैं तो एन सी ई आर टी ने कहा that dragon fly can feed on mosquito larva. तो बिना केमिकल के ड्रैगन फ्लाई छोड़ दो, मॉस्किटो लार्वा को मार डालेगा। इसके अलावा एन सी ई आर टी ने कहा कि जो हमारे बीटल की एक वैरायटी होती है लेडी बग, लेडी बग भी कहते हैं उसे, लेडी बर्ड भी कहते हैं, ब्लैक कलर की होती है विद रेड मार्किंग्स। तो जो लेडी बग्स होते हैं वो नेचुरली एफिड्स को किल कर देते हैं। एफिड वो इंसेक्ट है जो ब्रासिका और दूसरे फ्रूट्स वाले पेड़ों को बहुत हार्म करता है। एन सी ई आर टी ने कहा कि एक बैक्टीरिया है बेसिलस थ्यूरेंजिएंसिस, इसको यूज करके कॉटन बॉल वर्म्स को आप कंट्रोल में रख सकते हो। बेसिलस थ्यूरेंजेंसिस के अंदर एक जीन होती है जिससे एक प्रोटीन निकलता है, वो अगर इंसेक्ट के लार्वा के अंदर चला जाए तो वो टॉक्सिन एक्टिवेट होकर इंसेक्ट की सारी जो लार्वा है, जो जो गट है अंदर, उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। इमेजिन करो तुम्हारे अंदर जो सारा गट है, माउथ, तुम्हारा फूड पाइप, तुम्हारे स्टमक, इंटेस्टाइन, पैनक्रिया, ये सब, मान लो तुमने तेजाब पी लिया तो क्या होगा, अंदर से सारा जल जाओगे। तो सेम चीज यहां पर होता है। बेसिलस थ्योरेंजेंसिस एक टॉक्सिन रिलीज करता है, उस टॉक्सिन से इंसेक्ट का लार्वा मर जाता है। फिर इन बायो कंट्रोल्स में एन सी ई आर टी ने बताया ट्राइकोडर्मा नाम का फंगस बहुत सारे रूट बॉर्न पैथोजेंस को मार देता है। पेड़ों के पास जाता है, कहता है मुझे खाना दे देना, मैं तुम्हारे लिए आसपास जितने भी पैथोजेंस हैं उसको मार डालूंगा। तो ये वो काम कर सकता है। इसके अलावा न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोवायरस, न्यूक्लियो पॉलीहेड्रोवायरस ये बिलोंग करता है बैक्यूलोवायरस कैटेगरी को। जैसे तुमने आज तक सबसे कॉमन सुना है बैक्टीरियोफाज, ऐसा वायरस जो सिर्फ बैक्टीरिया को मारता है। ऐसे ही बैक्यूलोवायरस ऐसे वायरस होते हैं जो खाली आर्थ्रोपोड्स को मारते हैं। उसके अंदर कैटेगरी है, उसके अंदर जीनस है न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस। ये सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट्स को हार्म करता है, बाकी किसी को हार्म नहीं करता। तो ये सारे बहुत सारे वैरायटीज हैं। ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन में, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन चैप्टर में एन सी ई आर टी ने नाम दिया है कॉकीनियल इंसेक्ट का, कि ये cochineal insect prickly pear cactus को नेचुरली कंट्रोल में लेके आते हैं। तो ये है सारा का सारा हमारा बायो कंट्रोल मेथड। कोई भी केमिकल यूज नहीं किया, बिना केमिकल्स के आपने किसी हार्मफुल चीज को कंट्रोल में ले आए। तो dragon fly controls mosquito larva, ladybug control aphids, Bacillus thuringiensis controls bollworms, Trichoderma controls many root borne pathogens, nucleopolyhedrovirus controls many insects and other arthropods. तो ये था सारा बायो कंट्रोल। फिर हमने कहा बायो कंट्रोल के बाद लास्ट बचा हमारा बायो फर्टिलाइजर। जब हम बात करते हैं बायो फर्टिलाइजर की, तो ये भी ऑर्गेनिक फार्मिंग का ही कॉन्सेप्ट है। Bio control and bio fertilizers belong to organic farming. बिना केमिकल वाले फर्टिलाइजर हैं, नेचुरल फर्टिलाइजर्स हैं। तो ये जो नेचुरल फर्टिलाइजर की लिस्ट है, इसमें हमारे पास बैक्टीरिया आ सकते हैं, Anabaena blue green algae, Nostoc blue green algae, Oscillatoria blue green algae. All of them are blue green algae. Blue green algae nitrogen fixation रखने की काबिलियत रखते हैं। तो बैक्टीरिया के लिस्ट में ये सारे मेंबर्स हैं जो बहुत काम कर सकते हैं। इनके अलावा फंजाई की अगर हम बात करें तो फंजाई एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन बनाता है जिसको कहा जाता है mycorrhiza. Mycorrhiza is a symbiotic association between roots of the plant and fungus. पेड़ों की जड़ और फंगस एक कॉम्बिनेशन बनाता है। तो इसमें पाइनस, ऑर्किड आ सकते हैं। ऑर्किड ग्लोमस नाम के फंगस के साथ सिम्बायोसिस करता है एंड बोलेटस नाम का फंगस है जो पाइनस के साथ काम कर सकता है। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में एन सी ई आर टी ने दिया है ये वाली चीज। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट्स में एन सी ई आर टी ने ये समझा के दिया है अच्छे से कि आपके पास पाइनस जो है बिना माइकोराइजा के ग्रो नहीं कर सकता। इसके अलावा अजोला हमारा टेरिडोफाइट है। अजोला के साथ एनाबीना की एक स्पीशीज आती है तो अजोला बायोफर्टिलाइजर का काम कर जाता है। इसके अलावा बैक्टीरिया की ही लिस्ट की अगर हम बात करें तो ब्लू ग्रीन एल्गी के अलावा मिनरल न्यूट्रिशन में हम पढ़ते हैं राइजोबियम लेग्यूम्स के साथ आता है, फ्रैंकिया नॉन लेग्यूम्स के साथ आता है। इसके अलावा टॉलीपोथ्रिक्स और ओलोसिरा भी हैं। ये दोनों भी ब्लू ग्रीन एल्गी हैं, but they are specialized for rice fields. Azolla को भी देखा गया है कि चावल के खेती में यूज किया जाता है। चावल की खेती में एक पॉइंट आता है जब चावल को डीप वाटर में रखा जाता है, वहां अजोला ग्रो कराते हैं। अजोला की रूट्स में एनाबीना अजोली आके रहने लगता है तो पूरा पानी नाइट्रोजन रिच हो जाता है। ऐसे ही चावल के खेतों में फ्री लिविंग टॉलीपोथ्रिक्स और ओलोसेरा हैं, उनको ग्रो करा लो तो भी नाइट्रोजन रिच हो जाता है। उसके अलावा ब्लू ग्रीन एल्गी की लिस्ट में Anabaena, Nostoc, Oscillatoria free living form में उगा लो तो भी कर सकते हैं। सिम्बायोटिक फॉर्म में राइजोबियम और फ्रैंकिया आते हैं, राइजोबियम लेग्यूम्स के साथ और फ्रैंकिया नॉन लेग्यूम जैसे एल्नस है, कैजुअराइना है, ये नॉन लेग्यूमिनस प्लांट्स हैं, उनके साथ फ्रैंकिया आ सकता है। तो ये सारे तरीके हमें दिख रहे हैं जिनसे इनकी हेल्प से सॉइल का जो न्यूट्रिएंट कंटेंट है वो एनरिच किया जा सकता है। तो यह है सारा का सारा कॉन्सेप्ट ऑफ बायोफर्टिलाइजर।
तो microbes के अंदर जितनी भी चीजें हैं वो यही होती हैं। हाउस होल्ड में यूज होते हैं, alcohol, antibiotics, organic acids, bioactive molecule, enzymes, sewage treatment plant में, बायोगैस बनाने के लिए, बायो कंट्रोल के लिए और बायो फर्टिलाइजर के लिए। ठीक है, that is it for this particular lecture. अच्छे से इसको याद करना और जितने भी क्वेश्चंस आएंगे बड़े आराम से, तीन चार क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन निकालो और अपने मार्क्स लेके बैठ जाओ। Till then, signing off, take care, bye bye.